राश्ट्रपती पुतीन, राश्ट्रपती श्री, राश्ट्रपती रामा फोशा, राश्ट्रपती बॉल्सोनारो, नमस्कार! ब्रिक्स सिखरवारता में आप सभी का बहुत स्वागत हैं, ब्रिक्स की पंदरवी वर्जगांट पर इस समीट की अद्रिक्स्ता करना मेरे लिए और भारत के लिए खुशी की बात है! आज की इस बैठक के लिए हमारे पास बिश्तुरुत एजेंडा है, बैठक का एजेंडा आप सभी के पास भी हैं, यदि आप सभी की सहमती हो, तो हम इस एजेंडा को अपना सकते हैं, एजेंडा को स्विकार किया जाता है, एजेंडा के पारित होने के बात, हम सभी संख्षित में अपने ओपनिंग रिमार्च दे सकते हैं, पहले मैं अपने ओपनिंग रिमार्च दूँगा, और फिर बारी बारी से आप सभी महनुभावों को आमत्रित करूँगा, एक्सलेंसीज, भारत की अध्यक्ष्था के दौरान, हमें सभी ब्रिक्स पार्टनर्स में और सभी से भरपूर सहयोग मिला है, और इसके लिए मैं आप सभी का बहुत बहुत आभारी हूँ, पिछले डेड़ दसक में ब्रिक्स ने कई उपलब्दियां हासिल किये हैं, आज हम विश्व की उभरती अर्थववस्ताओं के लिए एक प्रभावकारी आवाज हैं, विकासिल देशों की प्रात्फिक्ताओं पर ध्यान केंद्रित करने के लिए भी यह मंच उप्योगी हो रहा है, ब्रिक्स ने न्यू डेवलोप्मेंट बैंक, कंटीजेंसी रिजर्व एर्रेंजमेंट और एनरजी रिजर्च कोपरेशन प्रेट्फॉर्म जैसी मजबुत संस्थाओं का स्रिजन किया है, नीसंदे गर्व के लिए, गर्व करने के लिए हमारे पास बहुत कुछ है, मगर यह भी महत्वपूर्ण है कि हम आत्म संटूस्ट नहों, और हमें यह सुनिशित करना है कि ब्रिक्स अगले पंदरा वर्सों में और परणामदाई हो, भारत ने अपनी अध्रिक्सता के लिए जो थीम चुना है, वह यहित प्रात्विक्ता दरसाता है, ब्रिक्स at 15, इंट्रा ब्रिक्स कोपरेशन फर कंटिनुटी, कंसलिडेशन एंड कंसेंसस, यह चार सी एक प्रकार्चे हमारी ब्रिक्स भागिदारी के मुल्च सिध्धानता है, इस वर्ष कोवीड की विवस्ताओं के बावजूद, 150 से अधिक ब्रिक्स बैठके और कारकम आजज़ित किये गए, जिनमें से 20 से अधिक मंत्रिश्तर पड़ते, परंपरागत खेत्रों में सहयोग बढ़ाने के साथ हमने ब्रिक्स एज़ेंडा का विस्तार करने का भी प्रैत्न किया, इस संदर में इस साल ब्रिक्स ने कई फर्स्ट हासिल किये, यानि कई चीज़े पहली बार हुई है, हाली में पहले ब्रिक्स डिजिटल हेल्थ सम्मेलन का आवजन हुआ, टेकनलोजी की मदद से हेल्थ एक्सेस बढ़ाने के लिए ये एक इनोवेटिव कदम है, नवंबर में हमारे जलसाओं साधन मंत्री ब्रिक्स फॉर्मेट में पहली बार मिलेंगे, यह भी पहली बार हुआ कि ब्रिक्स कि ने मल्ट्री लेटरल सिस्टिम की मजबूती और सुधार इस पर एक साजा पोजिशन दी, हमने ब्रिक्स काउंटर टर्रिजम एक्शन प्लान भी एड़प किया है, हमारी अंत्रीक्स एजन्सिया के बीच, रिमोट सेंसिंग सेटेलाइट कॉंस्टिलेक्शन, समझोते से सयोग का एक नया अध्याश शुरू हो रहा है, हमारे कस्टम्स विभागों के बीच, सयोग से इंट्रा ब्रिक्स व्यापार आसान होगा, एक वर्चुल नेटवर्क के रूप में, ब्रिक्स वैक्सिनेशन अनुसंधान और विकास केंद्रा, शुरू करने पर भी सहमती बनी है, ब्रिक्स एलाइंस और ग्रिन टूरिजम एक और नई पहल है, एक्सेलेंसीज, इन सभी नए इनिसिटिव्स ने, न सिर्व हमारे नागरिकों को लाब मिलेगा, हमारा ब्रिक्स संगठन भी आने वाले सवनों में प्रासंगिक रहेगा, मुझे विश्वास हैं कि आज की बैठक ब्रिक्स को भविश्व में और उपयोगी बनाने के लिए उपयूक्त दिशा देगी, लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडिया लाइफ को सब्सक्राइब कीजिए, और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दवाना मत देए।